स्टॉक मार्केट की प्राइवेट बैंक सेक्टर की Yes Bank share जो शेयर मार्केट में हमेशा चर्चा में रहता है, उसके शेयर के बिक्री को लेकर सबसे बड़ी खबर सामने आई है और साथ में ये स्टॉक वर्तमान में काफ़ी अच्छी तेजी भी स्टॉक में दर्ज है। पिछले एक साल में इस स्टॉक ने निवेशकों को पचहत्तर प्रतिशत के रिटर्न भी प्राप्त करके दिए हैं। Yes Bank share का कामकाज। Yes Bank लिमिटेड इस बैंक की शुरुआत 2004 को अशोक कपूर और राणा कपूर इस दो व्यक्तियों ने इसकी शुरुआत की थी। वर्तमान में बिजनेस की बात करें तो ये company saving account, current account, fixed deposit, personal loan, gold loan, home loan, credit card, education loan जैसे सर्विसेज देने की काम करती है और साथ में कंपनी ऑनलाइन में payment, credit card, insurance claim और बिल पेमेंट पर भी कंपनी काम करती है। पिछले एक साल में पचहत्तर प्रतिशत के रिटर्न। लॉन्ग टर्म की बात करें तो इस स्टॉक ने निराश किया है, लेकिन पिछले कुछ एक सालों से यह स्टॉक अच्छा खासा तेजी दर्ज कर रहा है, क्योंकि कंपनी ने पिछले एक साल में पचहत्तर प्रतिशत के रिटर्न, तो पिछले छह महीने में उनहत्तर प्रतिशत के रिटर्न, तो पिछले तीन महीने में चालीस प्रतिशत के रिटर्न इस स्टॉक ने निवेशकों को प्राप्त करके दिए हैं। Yes Bank share में चालीस करोड़ शेयर की बिक्री। एक भरोसेमंद वेबसाइट सीएनबीसी आवाज के मिली जानकारी के अनुसार Yes Bank share में 40 करोड़ शेयर की बिक्री हुई है, जिनकी कुल राशि एक हज़ार एक सौ उनतीस करोड़ की है और यह बिक्री कार्लाइल ग्रुप निवेश की कंपनी सी ए बास्क ने यह बिक्री की है। साल 2022 के साल में Yes Bank share में तेरह दशमलव सात आठ रुपये प्रति शेयर के भाव पर शेयर खरीदे थे, जो अभी इसकी बिक्री की है। स्टॉक की स्थिति। कंपनी का कुल मार्केट कैप चौरासी हज़ार पाँच सौ चौंसठ दशमलव दो शून्य करोड़ का है, तो कंपनी के प्रमोटर्स की होल्डिंग शून्य प्रतिशत की दर्ज है, तो कंपनी का रो एक दशमलव नौ पाँच प्रतिशत का तो रोज पाँच दशमलव शून्य तीन प्रतिशत का वर्तमान में दर्ज है। तीसरी तिमाही के नतीजे। स्टॉक में वर्तमान में तेजी का कारण तीसरी तिमाही के नतीजे भी है, क्योंकि कंपनी ने छह हज़ार नौ सौ चौरासी दशमलव आठ पाँच करोड़ का इंटरेस्ट अर्न किया है और उसमें कुल नेट प्रॉफिट कंपनी को दो सौ इकतीस दशमलव चार छः करोड़ का हुआ है, जो पिछले तिमाही से काफ़ी अच्छा है। डिस्क्लेमर, Equity News का विजन भारत में वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देना है। हम जो सामग्री पोस्ट करते हैं वह विशुद्ध रूप से शिक्षा और मनोरंजन के उद्देश्य से है। हम सभी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार नहीं हैं, इसलिए हम कोई निवेश या वित्तीय सलाहकार सेवाएं प्रदान नहीं करते हैं। आप अपने पैसे और अपने फैसलों के लिए पूरी तरह जिम्मेदार होंगे। कृपया अपने वित्तीय निवेश के लिए किसी सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार से परामर्श लें।